अगर ये दो चीजें आपस में छूती हैं, तो उस समय आपके अंदर कई पहलू स्पष्ट हो जाते हैं। कई पहलू का मतलब है, आपके विचार स्पष्ट हैं, आपकी भावनाय स्पष्ट हैं और इस बात का बहुत स्पष्ट बोध है कि आपके आसपास क्या हो रहा है। योग का संबंध फिटनिस से नहीं है, फिटनिस सिर्फ एक नतीजा है। मैं तुपून चीज है जीवन की सही जामिती पाना, क्योंकि भौतिक ब्रहमान पूरा जामिती ही है। ऐसा क्यों है कि आप जहां भी जाते हैं, उपदेश देने के लिए या किसी विचार पर बात करने के लिए, आप एक खास मुद्रा में बैठते हैं। अपने बाया पैर से सैंडल निकाल कर, बाया पैर उपर और दाहिना पैर नीचे जमीन पर। यह आपका स्टाइल है या यही बैठने का सही तरीका है। जिसे हट योग कहते हैं, शारीरिक मुद्रा, यह शरीर को इस तरह से संचालित करता है कि आप एक तरह की जामिती सटीक्ता को पालें। कि आपकी जामिती स्रिष्टी की व्यापक जामिती की सीध में हो। ताकि आप हमेशा तालमेल में रहें, कभी बाहर ना हो। और आप कितने संतुलित हैं, कितने सपश्ट रूप से चीज़ों को देखते हैं और कितनी अच्छी तरह चीज़ों को करते हैं ये सिर्फ इस पर निर्भर करता है कि आप अपने आसपास की हर चीज़ से कितने तालमेल में हैं वो चाहे लोग हों या पेड़ या जीवन या सिर्फ जगए क्या आप उनके साथ तालमेल में हैं या नहीं यही तै करेगा कि आप दुनिया में कितनी सहज्टा से बिना टकराव के काम करते हैं अब मैं हर समय इस तरह नहीं बैठता सिर्फ तब जब मैं बोलता हूँ मैं कैसे बैठा हूँ अगर मुझे समझाना हो तो इसके कई पहलू है एक सरल पहलू है कि बाईएडी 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 पर एक स्थान होता है जिसे आजकल Medical Science Achilles कहता है आपने Achilles के बारे में सुनाएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए में चूती हैं तो उस दोरान आपके अंदर कई पहलू स्पष्ट हो जाते हैं कई पहलूं का मतलब है कि आपके विचार स्पष्ट हैं आपकी भावनाई स्पष्ट हैं और इस बात का बहुत स्पष्ट बोध है कि आपके आसपास क्या हो रहा है आपने सुना है कि अकीलीज मा और इंसान है, जिसकी मौत उस तरह से हुई, उससे बहुत पहले, कल उसका जनम दिन था, कृष्ण जनमाष्ठमी, उनकी मौत भी इसी तरह हुई, इसका मतलब आपको ये बताना है, कि उन्हें बहुत दक्ष्टा से मारा गया था, बस आपका गला काट कर या सिर्फ होड कर न हैं, तो एक संतुलान आता है, जिससे आप किसी का पक्ष नहीं लेते, देखिए, हम सभी के पास अपनी राय, सोच, विचारधारा, चीजें, जीवन का अपना अनुभव होता है, जीवन के आपके अपने अनुभव और जो छाप आपके मन पर पड़ी है, वो उस हर चीज पर असर डालती है, जो आप देखते हैं, आप इस व्यक्ति को पसंद करते हैं, आप इस व्यक्ति को पसंद नहीं करते हैं, आप उस व्यक्ति से प्यार करते हैं, आप इस व्यक्ति से नफरत करते हैं, ये सब इसलिए है, क्योंकि आप लगातार अपनी राय बना रहे हैं, लेकिन अगर आप वाकई जीवन को जानना चाहते हैं, तो सबसे मैतुपून चीज है, कि आप कोई राय न रखें. आप हर चीज को नए सेरे से देखने के लिए तैयार हैं, अपने जीवन के हर पल में, एकदम नए रूप में, अपने जीवन के हर पल में, लोगों के लिए ये समझना बहुत मुश्किल है, जो लोग मेरे साथ 30-35 साल से हैं, हर दिन वो मेरे साथ होते हैं, मेरे साथ काम करते हैं, कई सारी चीज़ें करते हैं, फिर भी उनके बारे में मेरी कोई राय नहीं है. जब मुझे कोई काम करना होता है, सिर्फ तभी मैं उनकी योगिता और बाकी चीज़ों पर गौर करता हूँ, लेकिन किसी के बारे में मेरी कोई राय नहीं है, जो इतने लंबे समय से मेरे आसपास है, अब तक आपने अपनी राय बना ली होगी, लेकि मैंने नहीं, क्योंकि यही आध्यात्मिक प्रक्रिया का सार है, कि हम लगातार हर जीवन को एक संभावना के रूप में देखते हैं, यकीनन संभावना और हकीकत के बीच एक दूरी होती है, कुछ में उस दूरी को तै करने की हिम्मत और लगन होगी, कुछ में उस दूरी को तै करने की हिम्मत और लगन नहीं होगी लेकिन हर जीवन एक संभावना होता है अगर आप उस संभावना को खुली रखना चाहते हैं तो आप कभी किसी के बारे में किसी तरह की राय कायम नहीं करते अच्छी बुरी या भद्दी आप ऐसी राय कायम नहीं करते आप बस उन्हें अभी देखें वो अभी इस पल कैसे है मेरे लिए बस वही मायने रखता है आप कल कैसे थे इससे मुझे मतलब नहीं है आप कल कैसे होंगे हम देखेंगे कल को बनाया जाना चाहिए उसे अभी से निर्धारित नहीं करना चाहिए है ना? शरीर की एक खास जामिती होती है अगर आप शरीर की जामिती को अच्छी तरह मैनेज करते हैं तो आप, मैं आपको बता रहा हूँ अभी लोग पश्चीमि संस्कृतियां ये प्रचार कर रही है कि योग एक दूसरी स्ट्रेचिंग एकसरसाईस है उसके बजाए आप पिलाटेस कर सकते हैं उसके बदले आप बॉक्सिंग कर सकते हैं उसके बजाए आप टेनिस खेल सकते हैं देखिए, अगर आप सिर्फ फिट होना चाहते हैं जाकर कहीं दौड़िये, पहाड चड़िये, टेनिस खेलिये, कुछ कीजिये. योग का संबंद फिटनेस से नहीं है, फिटनेस उसका सिर्फ एक नतीजा है. मैथुपून चीज है, जीवन की सही जामिती पाना, क्योंकि भौतिक ब्रह्मांड, पूरा जामिती ही है. अब यह इमारत यहां खड़ी है, यह कितने समय तक यहां रहेगी, यह आज हमारे सिर्फ पर गिर जाएगी, यह लंबे समय तक टिकी रहेगी, यह दरसल इस पर निर्भर करता है, कि इसकी जामिती कितनी सटीक है. यही बात शरीर पर लागू होती है, यही बात ग्रहों पर लागू होती है, यही बात ब्रामान पर लागू होती है, यही बात हर चीज़ पर लागू होती है प्रिथ्वी सूर का चक्कर लगा रही है वो किसी स्टील के तार से बंधी हो ही नहीं है ये बस जामिती की सटीकता है, है न? थोड़ा भी जामिती से अलग अगर ऐसा हो तो ये हमेशा के लिए गायब और यही आपके लिए भी सच है अगर आप अपनी मूल भूच जामिती से दूर जाते हैं तो आप खत्म ये बहुत महत्पून है कि कम उम्र से ही आप सही जामिती लाने के लिए सही चीज़ें करें फिर आप जीवन से गुजरने के योगे बन जाते हैं जो लोग सोचते हैं कि उनके साथ सिर्फ अच्छी चीज़ें होनी चाहिए जाहिर है कि वो जीवन के लिए आयोगे हैं क्योंकि अगर आप नहीं चाहते कि मुश्किल स्थितियों से अच्छी तरह खुशी-खुशी कैसे गुजरें फिर आप सभी संभावनाओं से बचेंगे है ना आप जीवन की सभी बड़ी संभावनाओं से सिर्फ इसलिए बचेंगे क्योंकि आप थोड़ी सी कटनाई से बचना चाहते हैं जब आप ज्यामिती रूप से तालमेल की ये खास थिती में होते हैं सिर्फ तब ही आप किसी भी स्थिती से गुजरने के लिए तयार रहते हैं चाहे वो कुछ भी हो